Hi guys, hello and welcome back to my channel love beauty on duty. तो गाइस आज के इस वीडियो में हम जिस टॉपिक पर बात करने वाले हैं वो है प्रेगनेंसी में spotting है वो कब होती है, यानी कि कुछ महिलाओं को प्रेगनेंसी में एक या दो बूंद ब्लीडिंग होती है, वो कब होती है, यानी कि कौन से महीने में होती है और कौन से महीने में आपके लिए ये खतरनाक होती है। तो प्रेगनेंसी किसी भी महिला के जीवन का कभी ना भूल पाने वाला एक टाइम होता है। एक प्रेग्नेंट महिला को अपनी प्रेगनेंसी टाइम में ढेर सारे बदलावों का सामना करना पड़ता है, फिर चाहे वो शारीरिक बदलाव हो या फिर मानसिक। और इस दौरान जो इम्पोर्टेंट बदलाव होता है वो ये कि उसे बच्चे के जन्म तक पीरियड्स की तकलीफ से नहीं गुजरना होता है। इसके बावजूद भी कुछ महिलाओं को गर्भावस्था के शुरू में थोड़ी सी ब्लीडिंग होती है और इसे ही spotting कहते हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं यही बात करूंगी कि ये जो spotting होती है ये कौन से महीने में होती है और कौन से महीने में आपके लिए ये खतरनाक होती है, यानी कि कब और कितनी ब्लीडिंग आपके लिए खतरनाक होती है। तो वीडियो है वो बहुत यूजफुल है, एंड तक देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे, यूजफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और चैनल पर अगर नए हो तो प्लीज़ चैनल को भी बिना सब्सक्राइब किए मत जाइए। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि क्या होती है spotting. जब फर्टिलाइज अंडा गर्भाशय की दीवार पर अपनी जड़ें जमाता है उस टाइम कुछ बूंदें spotting की दिखती हैं, लेकिन अगर यह ब्लीडिंग ज्यादा मात्रा में है तो चिंता की बात होती है। इसके अलावा प्रेगनेंसी के तीसरे महीने के अलावा या बाद में प्रेगनेंसी में कभी इस तरह का ब्लड दिखे तो इसे जोखिम की निशानी माना जाता है। ऐसा कुछ भी होने पर डॉक्टर से कांटेक्ट किया जाना चाहिए। अगर प्रेगनेंसी में spotting के अलावा कभी भी ब्लीडिंग है तो समझना चाहिए कि यह इन्फेक्शन, मिसकैरेज या प्रेगनेंसी में समस्या का संकेत है। गर्भनाल या प्लेसेंटा में नुकसान होने की वजह से भी ऐसा होता है। अब हम बात करें कि कब होती है spotting, तो माना जाता है कि करीब 20 से 30% महिलाओं को पहली तिमाही में यानी कि प्रेगनेंसी के पहले तीन महीनों के दौरान spotting होती है और नॉर्मली यह लाइट पिंक या फिर डार्क ब्राउन रंग की होती है। अब हम बात करें कि क्या यह चिंता की बात है, तो इस तरह की ब्लीडिंग चिंता की बात है वो नहीं है, पर अगर ज़्यादा ब्लड दिखे तो आपको फ़ौरन अपने डॉक्टर से कांटेक्ट करना चाहिए। तो गाइज़ ये थी मेरी आज के इस वीडियो में आप लोगों के लिए जानकारी। मैं आशा करती हूँ मेरा आज का वीडियो आप लोगों के लिए यूजफुल रहेगा। सो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।